भाइयों बहनों, पिछले कुछ समय से पादरी और एल्डर आप लोगों को बहुत परेशान कर रहे हैं ना? आप लोग कैसे संभाले हुए हैं? आप पर इसका क्या असर आया?
हाँ, उस दिन पादरी काओ आपकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस को लेकर आए थे। हम सब नाराज थे। प्रभु और हमारे दोस्तों के साथ कपट, दुष्टता और परमेश्वर का विरोध करने पर हमने उनकी निंदा की।
हाँ,
लेकिन उन्हें जरा भी परवाह नहीं। वे अब भी भाई बहनों को परेशान करने और डराने में लगे हुए हैं। उन्होंने कहा, जो भी चमकती पूर्वी बिजली को मानेगा उसे निकाल देंगे, जो उनके मार्ग का उपदेश देगा वो गिरफ्तार होगा।
हाँ, बिल्कुल ऐसा हैं।
वो लोग ऐसा ही कहते
वो लोग ऐसा ही कर भी रहे हैं।
वे लोग इतने धर्मनिष्ठ हैं, हमेशा लोगों से प्यार से पेश आने की बात करते हैं। हमने कभी नहीं सोचा था कि वे सर्वशक्तिमान परमेश्वर के प्रकटन और कार्य की जांच पड़ताल की बजाय पागलों की तरह इसका विरोध और निंदा करेंगे, बल्कि पुलिस तक को इसकी सूचना दे देंगे।
हाँ, ये सब सच है। हाँ, कितने हिंसक भी हो गए थे।
ये उसी तरह है जब प्रभु यीशु पहली बार प्रकट होकर कार्य कर रहे थे तो यहूदी मुख्य याजक, शास्त्री और फरीसी उनकी निंदा और हत्या करने के लिए सरकार के साथ मिल गए थे। क्या उन्होंने उनके शिष्यों को गिरफ्तार करके यातना नहीं दी थी?
हाँ,
पादरी और एल्डर उनसे अलग कहाँ हैं?
हाँ, बिल्कुल अलग नहीं।
प्रभु यीशु के प्रकटन और कार्य ने यहूदी मुख्य याजकों, शास्त्रियों और फरीसियों को उजागर कर दिया था। सर्वशक्तिमान परमेश्वर के प्रकटन और कार्य ने अंत के दिनों के धार्मिक अगुवाओं को बेनकाब कर दिया।
हाँ।
परमेश्वर का कार्य कितना व्यवहारिक और समझदारी भरा है।
बिल्कुल।
सही कह रहे हैं। ये लोग यहूदी फरीसियों से बिल्कुल अलग नहीं हैं।
सही है।
ये लोग प्रभु और अपने भाई बहनों को प्यार करने की बात करते हैं, जबकि उनकी करनी झूठी, कपटपूर्ण और दूसरों को धोखा देने की है।
हाँ, हाँ, ये सब ऐसे ही है।
उन्हें उजागर करने वाले सर्वशक्तिमान परमेश्वर के प्रकटन और कार्य के बिना हम उनका पाखंड कभी नहीं समझ पाते।
हाँ,
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल नहीं।
लेकिन अभी भी हमारे बहुत से भाई बहन उन्हें समझ नहीं पाए हैं। उन्हें लगता है कि वे प्रभु की सेवा में लगे हैं, बाइबल के ज्ञानी हैं और उसकी व्याख्या करते हैं। उन्हें लगता है कि अगर प्रभु आए तो वे उन्हें पहचान कर उनके स्वागत की अगुवाई कर सकते हैं।
हाँ, ऐसा ही लगता है।
लेकिन ये सच है कि प्रभु न्याय का कार्य करने लौट आए हैं और उन्होंने बहुत से सत्य व्यक्त किए हैं, फिर भी वे उनकी वाणी नहीं सुन पाते। वे लोग प्रभु को जानते ही नहीं।
हाँ,
हाँ, वे प्रभु को नहीं जानते। नहीं जानते।
सभी संप्रदायों की अच्छी भीड़ें समझ गई हैं कि सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचन सत्य हैं, परमेश्वर की वाणी है और उनकी शरण में चली गई हैं।
हाँ,
बिल्कुल।
लेकिन पादरी और एल्डर अंत के दिनों में परमेश्वर के कार्य की जांच नहीं करते, न हमें सही राह दिखाते हैं, बल्कि परमेश्वर के प्रकटन और कार्य का जबरदस्त विरोध और निंदा करते हैं।
सच है, सच है।
चूंकि वे खुद स्वर्ग के राज्य में नहीं जा पाते, इसलिए औरों को भी रोकते हैं।
बिल्कुल, ये सच
सही कहा।
लेकिन आखिर ऐसा है क्यों? वो लोग ऐसा क्यों करते हैं? क्या ये वाकई फरीसी हैं? बहुत से लोग इस बात को समझ नहीं पाते।
सही है।
समझ नहीं पाते।
बहन चेन, बहन सू, क्या आप इस विचार पर संगति करेंगी?
हाँ,
हाँ, विचार रखिए।
आप
हम सुनना चाहते हैं।
बेशक, बहुत अच्छा सवाल है। बहुत से विश्वासी इस बात को पूरी तरह समझ नहीं पाते। धार्मिक फरीसियों, पादरियों और एल्डरों को समझ पाना और उनके पाखंडी सार को देख पाना कोई आसान काम नहीं है। कुछ लोग प्रभु की वाणी को क्यों नहीं सुन पाते? क्योंकि वे लोग सत्य को समझ नहीं पाते और न ये समझ पाते हैं कि परमेश्वर के आगमन के साथ ही सत्य व्यक्त होता है। प्रभु का प्रकटन चाहने वाले ऐसे लोग ज्यादा क्यों नहीं हैं जिन्होंने परमेश्वर के अंत के दिनों के कार्य को स्वीकार किया हो? ज्यादातर यहीं उलझे हुए हैं। आज हमें वाकई इस पर संगति करनी चाहिए।
हम जानना चाहेंगे।
पादरी और एल्डर्स का
धार्मिक समुदायों में बहुत से लोगों का ख्याल है कि पादरी और एल्डरों को बाइबल का अच्छा ज्ञान है और वे इसकी व्याख्या करते रहते हैं, तो प्रभु के आने पर उन्हें पता होना चाहिए और प्रभु के आने पर वे उनकी अगुवाई कर सकते हैं। तो ज्यादातर लोग उनकी सुनते हैं और जब वे किसी को अंत के दिनों के परमेश्वर के कार्य की गवाही देते सुनते हैं तो वे उसकी जांच पड़ताल नहीं करते। क्या ये लोगों की बेवकूफी और अज्ञानता नहीं है?
हाँ, वाकई तो
वाकई।
पादरियों और एल्डरों को बाइबल का अच्छा ज्ञान है और वे इसकी व्याख्या कर सकते हैं, तो क्या वे सत्य को समझते हैं और परमेश्वर को जानते हैं? तो क्या वे परमेश्वर का आज्ञा पालन करके उनका भय मानते हैं?
नहीं, नहीं, ऐसा नहीं है।
क्या सत्य को समझे बिना बाइबल को जानना परमेश्वर को जानना है? क्या बाइबल के ज्ञानी वाकई परमेश्वर की वाणी सुन सकते हैं?
नहीं, ये जरूरी नहीं है। फरीसियों को शास्त्रों का पूरा ज्ञान था, लेकिन वो प्रभु की वाणी नहीं सुन पाए। उन्होंने तो प्रभु को सूली पर चढ़ा दिया।
हाँ,
हाँ, ये सच है।
यही तो फरीसी सारे शास्त्र जानते थे, लेकिन जब प्रभु यीशु ने प्रकट होकर कार्य किया, बहुत से सत्य व्यक्त किए, तो उन्होंने प्रभु की वाणी क्यों नहीं सुनी? उन्होंने प्रभु यीशु का विरोध और निंदा क्यों की?
क्यों की?
इन व्यवहारिक बातों को कोई नहीं समझ पाता।
सही है।
परमेश्वर की वाणी सुननी क्यों जरूरी है? कम से कम इतना विचार तो होना चाहिए कि सत्य क्या है और बाइबल का ज्ञान क्या है। इतना समझना जरूरी है कि देहधारी परमेश्वर ही सत्य व्यक्त कर सकते हैं। इनके बिना कोई परमेश्वर की वाणी को कैसे सुन सकता है? उनके प्रकटन और कार्य को स्वीकार कर सकता है?
हाँ, सही है।
हाँ।
अगर लोग सिर्फ बाइबल के ज्ञान को समझें लेकिन परमेश्वर की वाणी न पहचानें, उनका भय न माने, सत्य की खोज न करें, तो वे परमेश्वर के कार्य को स्वीकार नहीं कर सकते। खास तौर से जो सत्य से नफरत करते हैं, दुष्ट हृदय के हैं, परमेश्वर के कार्य को स्वीकार करने की बजाय उनका विरोध और निंदा करते हैं।
हाँ, सही है।
करते हैं। सही बात है।
यहूदी फरीसी इसका विशेष उदाहरण है। जब प्रभु यीशु ने प्रकट होकर कार्य किया तो उन्होंने सुना कि प्रभु के वचनों में अधिकार और सामर्थ्य है, लेकिन उन्होंने उसकी खोज या जांच पड़ताल नहीं की, बल्कि उन्होंने प्रभु से नफरत और उनकी निंदा की, क्योंकि उन्हें सत्य से प्रेम नहीं, नफरत थी।
हाँ।
जैसा कि प्रभु यीशु ने कहा, परंतु अब तुम मुझ जैसे मनुष्यों को मार डालना चाहते हो, जिसने तुम्हें वह सत्य वचन बताया जो परमेश्वर से सुना। परंतु मैं जो सच बोलता हूँ इसीलिए तुम मेरा विश्वास नहीं करते, तो भी मेरा वचन तुम्हारे हृदय में जगह नहीं पाता।
आमीन।
प्रभु के वचन फरीसियों पर एक निर्णायक प्रहार थे। उनका प्रभु यीशु का विरोध और निंदा का सार उजागर हो गया।
हम्म।
फरीसियों को सत्य और परमेश्वर के मार्ग से घृणा थी। उन्होंने देखा कि प्रभु यीशु ने जो सत्य व्यक्त किया उससे उन्हें बहुत से अनुयायी मिल गए। इससे उन्हें अपना ओहदा और रोजी रोटी खतरे में नजर आई। उनमें प्रभु यीशु के लिए नफरत पैदा हो गई। उन्हें लगा प्रभु को सूली पर चढ़ाने से कोई उनका अनुसरण नहीं करेगा, इससे उनका ओहदा और रोजी रोटी बच जाएगी। यही प्रभु यीशु के प्रति उनकी घृणा और उनकी हत्या की जड़ थी।
सही
इससे उनका सत्य से घृणा करने और परमेश्वर का शत्रु होने वाला शैतानी सार उजागर हो गया।
हाँ, हाँ, अच्छा, तो ये बात
तो ये अब समझे
हाँ।
भाइयों बहनों, अब अपने आज के धार्मिक अगुवाओं को देखिए। ये पागलों की तरह सर्वशक्तिमान परमेश्वर का विरोध और निंदा क्यों करते हैं? क्या सर्वशक्तिमान परमेश्वर से उनकी कोई ज्याती दुश्मनी है?
नहीं है, वे उन्हें जानते ही नहीं।
हाँ, सही है।
तो फिर ऐसा क्यों है?
वे फरीसी जैसे ही हैं। वे सर्वशक्तिमान परमेश्वर से नफरत करते हैं क्योंकि उन्हें सत्य से घृणा है।
सही है, क्योंकि उन्होंने देख लिया कि सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने बहुत से सत्य व्यक्त करके पूरे धार्मिक जगत को हिला दिया। सभी संप्रदायों की अच्छी भेड़ें उनकी शरण में आ गई हैं। ये उनके ओहदे और रोजी रोटी के लिए सीधा खतरा है। इसलिए वे सर्वशक्तिमान परमेश्वर को नकारते और ईश निंदा करते हैं। वे हर हालत में विश्वासियों को परमेश्वर के वचन पढ़ने और स्वीकारने से रोकते हैं।
हाँ।
वे राज्य के सुसमाचार का प्रचार करने वालों की सूचना पुलिस को दे देते हैं। इससे उनका सत्य से घृणा करने और परमेश्वर के शत्रु होने का शैतानी सार पूरी तरह से उजागर हो जाता है।
हाँ,
आमीन।
आमीन।
बिल्कुल सही कहा, यही सच है।
सच कह रहे हैं।
अब हम धार्मिक अगुवाओं द्वारा सर्वशक्तिमान परमेश्वर के कट्टर विरोध और निंदा के मूल को अच्छी तरह समझ सकते हैं। सही है?
मैं
हाँ, बिल्कुल।
अब मुझे समझ में आया।
अब ये साफ हो गया कि इन पादरियों, एल्डरों और प्रभु यीशु विरोधी फरीसियों में कोई फर्क नहीं है। ये सब सत्य से घृणा और परमेश्वर का विरोध करने वाले लोग हैं।
हाँ।
तो जाहिर है अगर ये किसी को सर्वशक्तिमान परमेश्वर के प्रकटन और कार्य की गवाही देते सुनेंगे तो नाराज होंगे, उन्हें नफरत होगी। और जब लोग सर्वशक्तिमान परमेश्वर के सुसमाचार सुनाते हैं तो वो आग बबूला हो जाते हैं।
हाँ,
ये सही है।
वे उस पर हाथों से, जबान से प्रहार करते हैं, पुलिस तक को बुला लेते हैं। क्या ऐसे लोग साक्षात शैतान नहीं है?
हाँ, बिल्कुल है।
सच।
परमेश्वर का कार्य वाकई लोगों को बेनकाब कर देता है। इससे पता चलता है कि उनकी आस्था सच्ची है या झूठी, उनकी प्रकृति अच्छी है या बुरी। सत्य, परमेश्वर के प्रकटन और कार्य के प्रति लोगों का रवैया पूरी तरह बेनकाब हो जाता है।
हाँ, ये सच है।
मुझे याद है एक बार मैंने एक पादरी से सुसमाचार साझा किया। मैंने परमेश्वर के वचन की किताब वचन देह में प्रकट होता है कि एक प्रति उन्हें दी। वे कुछ दिन बाद मुझसे बोले, मैं मानता हूँ ये सब सच है और परमेश्वर से आया है, लेकिन मैं इसे स्वीकार नहीं कर सकता। अगर किया तो धार्मिक समुदाय मेरी निंदा करेगा और मुझे कलीसिया से निकाल देगा। तब मैं पादरी कैसे रह जाऊंगा? अपना परिवार कैसे चलाऊंगा?
हाँ, ये ऐसा कैसे कह सकते
ये क्या बात है?
ये क्या बात है?
मैंने अपने सुसमाचार के प्रचार के इतने सालों में ये सब बहुत सुना है। क्या ज्यादातर धार्मिक अगुवाओं के दिल में यही बात नहीं है?
हाँ।
वो ये कह पाया, इसके क्या मायने हैं? ज्यादातर पादरियों और एल्डरों को सत्य नहीं, नाम और ओहदा पसंद है। वो इन चीजों को बचाए रखने के लिए परमेश्वर के प्रकटन और कार्य का कट्टर विरोध और निंदा करते हैं।
हाँ।
इससे उनकी सत्य से घृणा करने वाली शैतानी प्रकृति उजागर होती है।
आमीन। आमीन।
हाँ।
सही बात।
बदकिस्मती ये है कि पूरे धार्मिक जगत में कुछ ही लोग उनका असली चेहरा देख सकते हैं। फरीसियों को उजागर और निंदित करने वाले प्रभु यीशु के वचनों के आधार पर उनके असली पाखंड को पहचानने वाले तो और भी कम हैं।
सही
हाँ।
ये लोगों का अज्ञान और बेवकूफी है।
हाँ, ये बिल्कुल सही है।
बिल्कुल सही है कि उनके पाखंड को आसानी से नहीं पहचाना जा सकता।
परमेश्वर के दो बार देह धारण करके कार्य करने ने धार्मिक अगुवाओं के परमेश्वर विरोधी असली सार को उजागर कर दिया है।
हाँ।
आइए प्रभु यीशु के वचनों के कुछ अंश पढ़ें।
पढ़ते हैं।
मत्ती तेईस तेरह और तेईस पंद्रह देखें। कौन पढ़ना चाहेगा?
मैं पढ़ना चाहूंगी।
ठीक है।
प्रभु यीशु ने कहा, हे कपटी शास्त्रियों और फरीसियों, तुम पर हाय, तुम मनुष्यों के लिए स्वर्ग के राज्य का द्वार बंद करते हो, न तो स्वयं ही उसमें प्रवेश करते हो और न उसमें प्रवेश करने वालों को प्रवेश करने देते हो।
आमीन। हे कपटी शास्त्रियों और फरीसियों, तुम पर हाय। तुम एक जन को अपने मत में लाने के लिए सारे जल और थल में फिरते हो, और जब वह मत में आ जाता है तो उसे अपने से दूना नारकीय बना देते हो।
आमीन। अब पद 24, 25 और 33, 34 देखें।
हे अंधे अगुवो, तुम मच्छर को तो छान डालते हो, परंतु ऊंट को निगल जाते हो। हे कपटी शास्त्रियों और फरीसियों, तुम पर हाय। तुम कटोरे और थाली को ऊपर ऊपर से तो मांजते हो, परंतु वे भीतर अंधेरे और असंयम से भरे हुए हैं।
आमीन।
हे सांपों, हे करैतों के बच्चों, तुम नरक के दंड से कैसे बचोगे? इसलिए देखो, मैं तुम्हारे पास भविष्यद्वक्ताओं और बुद्धिमानों और शास्त्रियों को भेजता हूं, और तुम उनमें से कुछ को मार डालोगे और क्रूस पर चढ़ाओगे, और कुछ को अपने आराधनालयों में कोड़े मारोगे और एक नगर से दूसरे नगर में खदेड़ते फिरोगे।
बहुत ही अच्छा।
इन वचनों को सुनकर पता चलता है कि प्रभु का दिन में प्रकटन हो चुका है।
भाइयों बहनों, अब हम सर्वशक्तिमान परमेश्वर के वचनों के कुछ अंश पढ़ें।
बढ़िया है। बिल्कुल।
भाई ली, ये लीजिए।
परमेश्वर का
आप भी लीजिए।
परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद।
अब और भी जानने को मिलेगा।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहते हैं, फरीसियों ने यीशु का विरोध क्यों किया? कारण जानना चाहोगे? क्या तुम फरीसियों के सार को जानना चाहते हो? वे यीशु का विरोध करते थे क्योंकि वे पवित्र आत्मा के कार्य की दिशा को नहीं जानते थे, क्योंकि वे यीशु के द्वारा कहे गए सत्य के मार्ग को नहीं जानते थे, और ऊपर से क्योंकि उन्होंने मसीहा को नहीं समझा था, और क्योंकि उन्होंने मसीहा को कभी नहीं देखा था और कभी भी मसीहा के साथ नहीं रहे थे। उन्होंने सिर्फ मसीहा के नाम को खोखली श्रद्धांजलि देने की गलती की, जबकि किसी न किसी ढंग से मसीहा के सार का विरोध करते रहे। ये फरीसी सार रूप से हठधर्मी एवं अभिमानी थे और सत्य का पालन नहीं करते थे। परमेश्वर में उनके विश्वास का सिद्धांत है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम्हारा उपदेश कितना गहरा है या तुम्हारा अधिकार कितना ऊंचा है। तुम मसीहा नहीं हो जब तक तुम्हें मसीहा नहीं कहा जाता। क्या ये दृष्टिकोण हास्यास्पद और मूर्खतापूर्ण नहीं है?
आमीन। अब मैं पढ़ सकती हूँ।
वे जो बड़ी बड़ी कलीसियाओं में बाइबल पढ़ते हैं, वे हर दिन बाइबल पढ़ते हैं, पर उनमें एक भी परमेश्वर के काम के उद्देश्य को नहीं समझता है, एक भी परमेश्वर को नहीं जान पाता है और ना ही उनमें कोई परमेश्वर के हृदय के अनुरूप है। वे सब व्यर्थ अधम लोग हैं जो परमेश्वर को सिखाने के लिए ऊंचे पर खड़े हैं। यद्यपि वे परमेश्वर के नाम पर धमकी देते हैं, किंतु वे जानबूझकर उसका विरोध करते हैं। यद्यपि वे स्वयं को परमेश्वर का विश्वासी दर्शाते हैं, किंतु ये वे हैं जो मनुष्यों का मांस खाते और रक्त पीते हैं। ऐसे सभी मनुष्य शैतान हैं जो मनुष्यों की आत्मा को निगल जाते हैं। राक्षस हैं जो जानबूझकर उन्हें विचलित करते हैं, जो सही मार्ग पर कदम बढ़ाना चाहते हैं। और वे बाधाएं हैं जो परमेश्वर को खोजने वालों के मार्ग में रुकावट उत्पन्न होती हैं। यद्यपि वे मजबूत देह वाले हैं, किंतु उसके अनुयायियों को कैसे पता चलेगा कि वे ईसा विरोधी हैं जो लोगों को परमेश्वर के विरोध में ले जाते हैं? वे कैसे जानेंगे कि ये जीवित शैतान हैं जो निगलने के लिए विशेष रूप से आत्माओं को खोज रहे हैं?
आमीन। अब मैं पढ़ना चाहूंगा। हर पंथ और संप्रदाय के नेताओं को देखो, वे सभी अभिमानी और आत्मतुष्ट हैं और वे बाइबल की व्याख्या संदर्भ के बाहर और उनकी कल्पना के अनुसार करते हैं। वे सभी अपना काम करने के लिए प्रतिभा और पांडित्य पर भरोसा करते हैं। यदि वे कुछ भी उपदेश देने में असमर्थ होते तो क्या वे लोग उनका अनुसरण करते? कुछ भी हो, उनके पास कुछ विद्या तो है ही और वे सिद्धांत के बारे में थोड़ा बहुत बोल सकते हैं, या वे जानते हैं कि दूसरों को कैसे जीता जाए और कुछ चालाकियों का उपयोग कैसे करें, जिनके माध्यम से वे लोगों को अपने सामने ले आए हैं और उन्हें धोखा दे चुके हैं। नाम मात्र के लिए वे लोग परमेश्वर पर विश्वास करते हैं, लेकिन वास्तव में वे अपने नेताओं का अनुसरण करते हैं। अगर वे उन लोगों का सामना करते हैं जो सच्चे तरीके से प्रचार करते हैं, तो उनमें से कुछ कहेंगे, हमें परमेश्वर में अपने विश्वास के बारे में उससे परामर्श करना है। देखिए, परमेश्वर में विश्वास करने के लिए कैसे उन्हें किसी की सहमति की आवश्यकता है? क्या ये एक समस्या नहीं है? तो फिर वे सब नेता क्या बन गए हैं? क्या वे फरीसी, झूठे चरवाहे, मसीह शत्रु और लोगों के सही मार्ग को स्वीकार करने में अवरोध नहीं बन चुके हैं? आमीन। सच्चे मार्ग को स्वीकारने में हमारा सबसे बड़ा रोड़ा पादरी और एल्डर है।
परमेश्वर इंसान को अच्छी तरह से जानते हैं। परमेश्वर ने काफी पहले ही फरीसियों के पाखंडी सार को उजागर कर दिया था, लेकिन हम लोग बरसों बाइबल पढ़कर भी नहीं समझ पाए।
हाँ, ये सच है।
सच है।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने अंत के दिनों में आकर धार्मिक अगुवाओं के पाखंडी सार को, उनके परमेश्वर के विरोध को और बुरे मार्ग को उजागर कर तार तार कर दिया। अनुग्रह के युग में प्रभु यीशु ने जो कहा था, आखिरकार वो हमें समझ में आ गया।
हाँ।
हम भ्रष्ट लोग वाकई संज्ञा शून्य और मंद बुद्धि हैं।
हाँ, ये सही है।
सच है, हम वाकई ना समझ हैं।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने अंत के दिनों में जो सत्य व्यक्त किया है, उससे ज़ाहिर है परमेश्वर का पवित्र और धार्मिक स्वभाव अपराध सहन नहीं करेगा। वे दो बार देह धारण कर चुके हैं। उन्होंने हमेशा धार्मिक अगुवाओं के परमेश्वर विरोधी सार को क्यों उजागर किया है?
बताइए क्यों?
हाँ बताइए।
ये फरीसी, पादरी और एल्डर भेष बदलकर लोगों को गुमराह करने में कुशल हैं, इसलिए इन्हें पहचानना बहुत मुश्किल है। बरसों से परमेश्वर में विश्वास रखने के कारण इन्हें बाइबल और धर्मशास्त्रों का काफी ज्ञान हो गया है। उन्होंने दिखावा करके और बाइबल की व्याख्या करके लोगों में अपनी धाक जमा ली है। काफी लोग उनमें श्रद्धा रखते हैं।
ये सही
हाँ, ये सही है।
सही है।
बाहर से वो पवित्र दिखते हैं, लेकिन भीतर से वे न परमेश्वर का भय मानते हैं न आज्ञा।
हम्म।
हालाँकि उनका बर्ताव थोड़ा अच्छा होता है। वे प्रार्थना करते हैं, लोगों को आशीष देते हैं, सत्कर्म करने को कहते हैं, धार्मिक रीति रिवाजों का पालन करते हैं, लेकिन ये सब दिखावे के लिए होता है।
हाँ, ये सच है।
उन्होंने कभी परमेश्वर का गुणगान नहीं किया या गवाही नहीं दी। वे परमेश्वर के वचनों से उनकी इच्छा को नहीं खोजते। वे विश्वासियों को परमेश्वर के वचनों पर अमल और उनका अनुभव करने, उनके आदेश मानने को नहीं कहते। वे खुद परमेश्वर के वचनों पर अमल नहीं कर पाते। उनमें सत्य का अभाव है। वे बाइबल के ज्ञान और शाब्दिक सिद्धांतों की बात करके लोगों को गुमराह करते हैं। वे परमेश्वर का ना तो सम्मान करते हैं ना आज्ञा पालन। वे बरसों पहले परमेश्वर के मार्ग से भटक गए, लेकिन क्या ज्यादातर धार्मिक लोग उन्हें पहचानते हैं?
नहीं,
नहीं पहचानते।
बिल्कुल नहीं,
बिल्कुल नहीं
नहीं
पहचानते।
मैंने कभी ऐसा सोचा ही नहीं।
अधिकतर तो उन्हें परमेश्वर का प्रतिरूप मानते हैं, मानो वे आध्यात्मिक संरक्षक हों। लोग उनकी हर बात सुनते हैं, मानते हैं, सच्चे मार्ग की जांच और प्रभु की अगवानी तक करते हैं। इन चीजों का स्वर्ग के राज्य में प्रवेश से संबंध हो या ना हो, वे ये सब पादरियों और एल्डरों को सौंप देते हैं। जो लोग परमेश्वर के अंत के दिनों के कार्य के गवाह हैं, अगर वे उन लोगों की सूचना पुलिस को भी दे दें तो भी वे पूरी तरह उनके साथ होते हैं। उनमें इतनी सूझबूझ नहीं है कि देख सके कि पादरियों और एल्डरों के कृत्य बाइबल और प्रभु के वचनों के अनुरूप हैं या नहीं।
हाँ, ये सही
सही है। हाँ।
बिल्कुल।
आपको क्या लगता है, उनका विश्वास परमेश्वर में है या पादरियों और एल्डरों में?
ये तो
ये विश्वास परमेश्वर में नहीं, धार्मिक अगुवाओं में है।
बिल्कुल सही कह रहे हो।
ये अगुवा लोगों को परमेश्वर की शरण में नहीं, अपनी शरण में लाते हैं।
हाँ,
हाँ, यही बात है।
क्या ये लोगों के दिलों में परमेश्वर की जगह नहीं ले रहे हैं?
ले रहे हैं। हाँ, ये बात सही है।
कह रही हैं आप।
हाँ।
जाहिर है परमेश्वर के चुने हुए लोग उनकी भेड़ें हैं। अब चूँकि परमेश्वर वापस आकर सत्य व्यक्त कर चुके हैं और उद्धार कार्य कर रहे हैं, तो भी पादरी और एल्डर उनकी भेड़ें नहीं लौटा रहे, बल्कि कब्जा करने पर अड़े हुए हैं। वे कट्टरता से परमेश्वर के अंत के दिनों के कार्य का विरोध और निंदा करते हैं। वे विश्वासियों को सच्चे मार्ग की जांच पड़ताल करने और स्वीकार करने से रोकते हैं। क्या ये परमेश्वर के चुने हुए लोगों को लेकर उनसे लड़ना नहीं है?
बिल्कुल है।
इसे लड़ना
क्या ये परमेश्वर से विद्रोह और अपना निजी राज्य बनाना नहीं है?
बेशक
बिल्कुल है।
हाँ।
हाँ।
क्या ये मसीह विरोधी परमेश्वर के शत्रु नहीं है?
बिल्कुल है।
बिल्कुल है। ये बात बिल्कुल सच्ची और सही बात है।
सच में परमेश्वर के शत्रु हैं।
बाइबल कहती है, और जैसा तुमने सुना है कि मसीह का विरोधी आने वाला है, उसके अनुसार अब भी बहुत से मसीह विरोधी उठ खड़े हुए हैं। इससे हम जानते हैं कि यह अंतिम समय है।
आमीन।
क्योंकि बहुत से ऐसे भरमाने वाले जगत में निकल आए हैं जो यह नहीं मानते कि यीशु मसीह शरीर में होकर आया। भरमाने वाला और मसीह विरोधी यही है।
आमीन।
हाँ, पादरी और एल्डर्स इस बात को नहीं मानते,
पादरी परमेश्वर का विरोध करते हैं।
फरीसी, पादरी और एल्डर नहीं मानते कि परमेश्वर देह में लौट आएंगे। वे देहधारी मसीह को नकारते हैं। वे समझते हैं कि मसीह सत्य व्यक्त कर इंसान के छुटकारे और उद्धार का कार्य करते हैं, लेकिन फिर भी उनसे घृणा और उनका विरोध करते हैं। क्या वे मसीह विरोधी मसीह के शत्रु नहीं हैं?
हाँ, बिल्कुल सही,
हाँ, वे परमेश्वर के शत्रु हैं।
क्या आप कहेंगे कि ये मसीह विरोधी घृणा योग्य है?
हाँ है, लानत है, धिक्कार है।
अगर परमेश्वर ने इन फरीसियों, पादरियों और एल्डरों को उजागर न किया होता तो क्या परमेश्वर के चुने हुए लोग उनकी परमेश्वर विरोधी शैतानी प्रकृति को देख पाते?
नहीं।
उनके बंधन और कब्जे से निकलकर परमेश्वर के प्रकटन और कार्य को स्वीकार कर पाते?
नहीं, नहीं, हम बिल्कुल
बिल्कुल नहीं।
बिल्कुल नहीं।
क्या है?
तो क्या अब हम उनके परमेश्वर विरोध के सच को साफ तौर पर समझ सकते हैं?
हाँ, इस तरह
बिल्कुल को अच्छे से समझ सकते हैं।
हमें सत्य का बोध हुआ है।
ये सुनकर मुझे अपनी मूर्खता और अज्ञान नजर आ रहा है। प्रभु यीशु ने बहुत पहले ही फरीसियों को शाप दे दिया था, लेकिन मैंने कभी उसकी तुलना पादरियों और एल्डरों से नहीं की। उनके बारे में मेरी समझ प्रभु के वचनों के आधार पर न होकर उनके लिए अंधश्रद्धा थी। अगर सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने न्याय का कार्य और सत्य व्यक्त न किया होता तो हम बिना ये समझे कि वे लोग अंत के दिनों के मसीह विरोधी हैं, आजीवन विश्वासी बने रहते।
हाँ,
ये तो सही कह रहे हैं।
बिल्कुल सही कहा।
हम बेवकूफों की तरह उन्हें आध्यात्मिक संरक्षक समझते रहे, उनकी हर बात सुनते मानते रहे, अनजाने में बुराई करने और परमेश्वर का विरोध करने में उनका अनुसरण करते रहे। उन्होंने हमें करीब करीब नरक में धकेल दिया था।
परमेश्वर का
ये वाकई परमेश्वर की कृपा है।
ये संगति कमाल की है। जितना सुनता हूँ उतना ही ज्ञान और सूझबूझ आती है।
आमीन।
वे हमें लगातार बाइबल और धर्मशास्त्र समझा रहे हैं। वे हमें परमेश्वर के सामने लाने की बजाय परमेश्वर विरोध के मार्ग पर ले आए। ये नरक में धकेलना ही तो हुआ।
हाँ, बिल्कुल।
हाँ, बिल्कुल।
अपने औहदे और रोजी रोटी के लिए पादरियों और एल्डरों ने बेझिझक हमें नुकसान पहुंचाया है। बहुत दुष्ट हैं वो लोग।
हाँ, बहुत दुष्ट हैं।
दुष्ट हैं।
और इन आधुनिक फरीसियों पर लानत है।
सच
उन पर लानत है।
लानत है।
कितने घिनौने लोग हैं ये।
बिल्कुल सही।
परमेश्वर का धन्यवाद। मैंने यह भी देखा है कि उनका अनुसरण करके मुझे कुछ हासिल नहीं हुआ।
सच है।
ये सच है।
उनके साथ परमेश्वर का विरोध करने के कारण मुझे सजा मिलेगी।
हाँ।
हाँ, आप सही कह रहे हैं।
ये सच है।
परमेश्वर की कृपा के बिना अपने भाई बहनों को बार बार सर्वशक्तिमान परमेश्वर के कार्य की गवाही देने के लिए कैसे प्रवृत्त करेंगे? और पता नहीं हम कब परमेश्वर की वाणी सुन पाएंगे और उनके सामने उन्नत किए जाएंगे।
हाँ, हाँ, परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद।
हम सब पर महाआपदा आने वाली है। ये खतरनाक है। अगर हम अब भी परमेश्वर की वाणी नहीं सुनते हैं तो हम वाकई आपदा में गिरकर रोएंगे और दांत पीसेंगे। हम परमेश्वर के राज्य में किसी भी तरह नहीं जा सकते।
ये सही है। ये सही है।
बिल्कुल नहीं जा सकते।
बिल्कुल।
पादरी और एल्डर घृणा के योग्य हैं। हमें उन्हें नकार कर सर्वशक्तिमान परमेश्वर को स्वीकारना चाहिए।
आमीन। ये शैतान को नकारना और मसीह का अनुसरण करना है।
आमीन।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर का धन्यवाद।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर का धन्यवाद।
हमारे परमेश्वर का प्रेम है।
परमेश्वर
हाँ,
परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का हमारे प्रति प्रेम है।